नंबर सीरीज का क्वेश्चन है पाँच, दस, चालीस, अस्सी, तीन सौ बीस और उसके बाद में क्वेश्चन मार्क है। इसका मान आपको फाइंड आउट करना है। तो इसे कैसे सोल्व करेंगे? इसके लिए आपको चार ऑप्शन दिए हुए हैं ए बी सी डी। तो इसमें से आंसर फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हमें पाँच से दस पर जाना है तो हमें दो से गुणा करना पड़ेगा। इसी प्रकार से हमें दस से चालीस पर जाना है तो दस को चार से गुणा करोगे तो दस चौके चालीस हो जाएगा। इसी प्रकार से चालीस से अस्सी पर जाना है तो यहाँ पर चालीस को दो से गुणा करोगे तो अस्सी पर पहुँच जाओगे। इसी प्रकार से अस्सी से तीन सौ बीस पर जाना है तो अस्सी को चार से गुणा करोगे तो आठ चौके बत्तीस से तीन सौ बीस पर पहुँच जाओगे। अब आपको तीन सौ बीस से क्वेश्चन मार्क पर पहुँचना है तो कितने से गुणा करोगे? क्योंकि सबसे पहले हमने दो से गुणा किया, उसके बाद में चार से गुणा किया, उसके बाद वापस दो से गुणा किया, उसके आगे चार से गुणा किया, तो आगे हमें दो से गुणा करना पड़ेगा। तो 320 को आप दो से गुणा करोगे तो जीरो का जीरो आ जाएगा, दो दूनी चार आ जाएगा और तीन दूनी छः आ जाएगा। तो इस प्रकार से क्वेश्चन मार्क की जगह हमारा 640 आ जाएगा, जो कि हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसमें नंबर सीरीज में पहले दो से गुणा करेंगे, फिर चार से, फिर वापस दो से, फिर चार से, तो यहाँ पर भी दो से गुणा करना पड़ेगा, क्योंकि ये जो सीरीज है गुणा की वो आपस में रिपीट हो रही है। तो 320 को दो से गुणा करने पर हमें 640 आंसर प्राप्त हो जाएगा। एनालॉजी का आपका क्वेश्चन है, जिस प्रकार से 25 का संबंध 125 से है, उसी प्रकार से 36 का संबंध क्वेश्चन चिन्ह की किस संख्या से होगा, ये आपको फाइंड आउट करना है A B C D option में से। तो इसे हम सोल्व करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले 25 लिखा हुआ है, उसके आगे 125 लिखा हुआ है, मतलब 25 क्या होता है, 25 पाँच का स्क्वायर होता है। इसी प्रकार से 125 क्या होता है, तो ये पाँच का क्यूब होता है। सिमिलर हम आगे देखते हैं, यहाँ पर 36 लिखा हुआ है, तो 36 किसका स्क्वायर होता है, तो छः का स्क्वायर होता है। तो पहली वाली संख्याओं को हम कंपेयर आपस में करते हैं। पहले हमने पाँच का स्क्वायर किया, बाद में उसी संख्या का हमने क्यूब किया। इसी प्रकार से यहाँ पर हमने छः का स्क्वायर किया है, तो आगे हम क्या करेंगे, छः का क्यूब करेंगे, मतलब छः को आपस में तीन बार गुणा करेंगे तो छः छंग छत्तीस हो जाएगा।
छत्तीस को छः से गुणा करोगे तो आपका 216 आ जाएगा। मतलब क्वेश्चन चिन्ह की जगह है 216 आपका मान आएगा, जो कि आपको ऑप्शन नंबर सी में गिवन है। तो सी इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। यहाँ पर गिवन क्वेश्चन में आपको दो ट्रायंगल नजर आ रहे होंगे जिनमें अलग अलग संख्याएं लिखी हुई है और यहाँ पर एक क्वेश्चन मार्क है। इसका मान आपको ए बी सी डी में से फाइंड आउट करना है। तो इसे कैसे सॉल्व करेंगे वो देखते हैं। तो सबसे पहले इसे ऊपर वाले पार्ट को देखते हैं वन। तो वन से हम कितने पर गए, थ्री पर गए, तो हमने कितना जोड़ा, यहाँ पर दो जोड़ा है। इसके बाद में हमें थ्री से फाइव पर जाएंगे तो यहाँ पर भी हमें दो जोड़ना पड़ेगा। इसी प्रकार से हम पंद्रह से सत्रह पर जाएंगे तो प्लस दो जोड़ेंगे। इसी प्रकार से सत्रह से हमें उन्नीस पर जाएंगे तो यहाँ पर भी हमें दो जोड़ना पड़ेगा। और सेम कंडीशन हमें अंदर लगाएंगे, हमें दो से हमें चार पर जाना है तो हमें दो जोड़ना पड़ेगा और चार से हमें कितने पर जाना है, छः पर जाना है तो यहाँ पर भी दो जोड़ना पड़ेगा। इसी प्रकार से अगर आप क्वेश्चन मार्क से सोलह पर जाना पड़ चाहते हो तो इसमें से सोलह में से कितना कम होना चाहिए, दो कम होना चाहिए। मतलब क्वेश्चन मार्क की जगह कितना होना चाहिए, चौदह होना चाहिए, तभी तो आप दो प्लस करके सोलह पर जा पाओगे और सोलह से अठारह पर जा पाओगे दो प्लस करके। तो इस प्रकार से क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सी संख्या आनी चाहिए, चौदह हमारा आना चाहिए। एक बार वापस से देख लेते हैं। आउटर संख्या में हमने एक से तीन पर गए, दो हमने ऐड किया, तीन से हम पाँच पर गए, दो हमने जोड़ा, पंद्रह से हम सत्रह पर गए, दो हमने जोड़ा, और यहाँ पर सत्रह से हम उन्नीस पर गए तो यहाँ पर भी दो जोड़ा। सेम कंडीशन अंदर अप्लाई करेंगे तो दो से हमें चार पर जाएंगे तो दो जोड़ देंगे, चार से हमें छः पर जाएंगे तो यहाँ पर भी दो जोड़ देंगे। और अंदर वाली कंडीशन में हम अंदर वाली कंडीशन में हम ऐसे जाएंगे जैसे हमें बाहर वाली कंडीशन में पंद्रह से सत्रह पर गए थे, तो सत्रह से कितने पर जाएं कि यहाँ पर प्लस दो हो जाए, क्योंकि ऊपर भी प्लस दो हो रहा है तो यहाँ पर संख्या कौन सी होनी चाहिए, यहाँ पर चौदह होनी चाहिए, जिससे प्लस टू करके हमें सोलह पर पहुँच जाएंगे और वापस प्लस टू करके हम अठारह पर पहुँच जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। मतलब क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा, चौदह हमारा आंसर आ जाएगा।
क्वेश्चन है आपका जिसमें आपको बेमेल विकल्प का चयन करना है।
इसके लिए आपको ए बी सी डी चार ऑप्शन आपको गिवन है, तो इसमें से आपको ऑप्शन चूज करना है। तो इसमें हम देख सकते हैं जो संख्याएं हैं, ए में आठ से पंद्रह लिखा हुआ है, बी में पच्चीस से छत्तीस लिखा हुआ है, सी में उनपचास से चौंसठ लिखा हुआ है और डी में इक्यासी से सौ लिखा हुआ है। तो इन संख्याओं को हम चेक करते हैं। तो सबसे पहले हमें संख्या बी को देखते हैं। तो बी में लिखा हुआ है पच्चीस और छत्तीस लिखा हुआ है। तो पच्चीस क्या होता है? पाँच का स्क्वायर होता है और छत्तीस छः का स्क्वायर होता है। इसी प्रकार ऑप्शन सी में उनपचास सात का स्क्वायर होता है और चौंसठ आठ का स्क्वायर होता है। इसी प्रकार डी ऑप्शन में इक्यासी आपका नौ का स्क्वायर होता है और सौ आपका दस का स्क्वायर होता है। जबकि ऑप्शन ए में आठ किसी भी संख्या का स्क्वायर नहीं है और पंद्रह भी स्क्वायर फॉर्म में नहीं है, इसलिए हमारा ए ऑप्शन डिफरेंट हो जाएगा अन्य से। तो ए हमारा बेमेल विकल्प हो जाएगा दिए गए क्वेश्चन में। दिए गए डायग्राम में आपको बताना है कि त्रिभुजों की संख्या कितनी है और इसके लिए आपको चार ऑप्शन है A B C D given है। तो सबसे पहले हम देखते हैं ये वाला डायग्राम है, तो इसमें one two three four four त्रिभुज है छोटे वाले, इसका डबल करेंगे तो कुल त्रिभुजों की संख्या निकल जाएगी। मतलब एक डायग्राम में आठ त्रिभुज है, तो इस प्रकार से आठ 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 ये कितने हो गए, बत्तीस त्रिभुजों की संख्या हो गई। लेकिन इन दोनों के मिलने से यहाँ पर ये वाला त्रिभुज बन रहा है और ये एक उल्टा त्रिभुज बन रहा है, तो इनके मिलने से यहाँ पर दो त्रिभुज बने। सिमिलर आगे भी यहाँ पर दो त्रिभुज हमारे बन जाएंगे, सिमिलर आगे भी हमारे दो त्रिभुज बन जाएंगे। तो दो चार छः, छः त्रिभुज और बन गए, तो बत्तीस प्लस छः कितना हो गया आपका, अड़तीस हो गया। तो कुल मिलाकर ये अड़तीस त्रिभुज है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हो जाएगा।